स्टापलिस का पॉपलिस सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में बहुत ही जबरदस ट्विस्ट आने वाला है जिया हमने इसके पहले भी आपको दो तीन बार वीडियो बना कर ये बताया था कि किस तरीके से अभिनव जो है उनका एक्सिडेंट होने वाला है और उसके पीछे का जो रीजन होंगे वो अभी मन्यू होंगे तो लीजिए प्रोमो नया आ चुका है जहाँ पर अभी मन्यू क का अभिनव का एक ऐसा ट्विस्ट दिखाया गया है जिसके बाद जो है कि अभिनव के डेथ का अभिनव की कहानी जो अंत हो रही है उसका इल्जाम जो है सीधा सीधा अभी मन्यू पर लगा है लेकिन कहानी में एक और ट्विस्ट है जहां पर अब जो है अक्षरा प्रेग उनकी जिन्दगी में उनका साथ दिया था जब वो अकेली थी तो उनका जो एक connection था उनका एक जो बांड था उनका जो प्यार था वो काफी ज़ाधा प्योर था और अब जो है कि अक्षरा जो है आने वाले ट्विस्ट में प्रेगनेंट होगी और वो बच्चा होगा अभिनव का अब तो अभिनव की कहानी खत्म हो रही है आप देखेंगे कि पहाड से जो है कि अभिनव का पैर पिसल जाएगा और जो वो गिर जाएंगे लेकिन अभिमन्यू कही पूछ कर अभिनव को जो है कि खाई में धकेला है आप सब जानते हैं कि अभिमन्यू ने जो है अपने बेटे को फिर एक बार अक्षरा और अभिनव के जिंदगी में वापस बेच दिया है क्योंकि उनका बेटा जो है वो अपनी मा के बगएर नहीं रह पा रहा था लेकिन अब अक्षरा को जब ये बात पता चली है कि उनके हस्बेंट जो है अभिनव जो है उनके इस जिंदगी से उनकी जिंदगी से कही ना कहीं मैं कहूं और सीरियल की कहानी में जो उनका अंध है वो अभिमन्यू के वज़े से होगा तो अब ये कहानी में और कौन से नए पास वापस जा चुके थे अभिमन्यू और अक्षरा लेकिन अब जब अभिनव ही अक्षरा के जिंदगी में नहीं रहेंगे तो उनकी कहानी कैसे आगे बढ़ेंगी कितने सारे ड्रामा कितने सारे ट्विस्ट कितने सारे और टरंज और क्या अक्षरा को ये सच्चाई पता चल पाएगी कि जो कुछ भी हुआ है वो एक मिसंडिस्टैंडिंग है और अभिमन्यू ने अभिनव का कतल नहीं किया या क्या वाकई अभिमन्यू ने अभिनव को अपनी जिंदगी से निकालने के लिए किया है क्या होने माला है काफी इंट्रेस्टिंग होगा क्या लगत